मनीष कश्यप की रिहाई के लिए किसने मांगी हनुमान जी से मन्नत, कौन बांट रहा है ग्यारह लाख हनुमान चालीसा की प्रति। वहीं मनीष कश्यप 24 जुलाई को Bihar आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, इन सारे बातों को हम इस रिपोर्ट में आपको बताने जा रहे हैं। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive India. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो लोग ऑलरेडी कर चुके हैं उन सभी लोगों को तहे दिल से धन्यवाद। अब आते हैं मुद्दे पे। दरअसल मनीष कश्यप साढ़े तीन महीने मनीष कश्यप को जेल गए हुए हो गए, लेकिन अभी भी वो लाइमलाइट में बने रहते हैं, डिजिटल मीडिया में वो छाए हुए रहते हैं। भले ही वो नेशनल मीडिया से गायब हो गए हों, लेकिन उनके करोड़ों समर्थक अभी भी सोशल मीडिया पर उनको याद करते रहते हैं। और लेकिन मनीष कश्यप के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि जब से वे तमिलनाडु गए हैं तब से सही खबर पूरी की पूरी नहीं आ पाती है, लेकिन जो भी खबर मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार आ रही है वही हम आपको बताने जा रहे हैं। वहीं आपको बताते चले कि दरअसल मनीष कश्यप के दोस्त nagesh samrat, जो कि मनीष कश्यप जब सरेंडर किए थे और मनीष कश्यप से जब ईडी पूछ सॉरी पूछताछ जब हो रही थी पटना में, जब ईओयू आर्थिक अपराध इकाई जब उनसे पूछताछ कर रही थी, उस दौरान nagesh samrat मिलने के लिए जाते हैं और उसके बाद nagesh samrat की गिरफ्तारी हो जाती है। हालांकि nagesh samrat लगभग डेढ़ से दो महीने जेल में रहने के बाद अब बाहर निकल चुके हैं और अपने दोस्त मनीष कश्यप को बाहर निकालने के लिए हर एक वो काम कर रहे हैं जो कि कोई भी एक आम इंसान को और एक सच्चे दोस्त को करना चाहिए। nagesh samrat ने जहां भगवान हनुमान जी से मन्नत मांगी थी, वहीं उन्होंने हनुमान जी से ये मन्नत मांगी है कि दरअसल अगर मनीष कश्यप अगर बाहर निकल जाएगा तो वो बहुत कुछ करने वाले हैं और इसका उन्होंने ऐलान भी किया है। लेकिन वो हनुमान जी को खुश करने के लिए ग्यारह लाख हनुमान चालीसा की प्रति लोगों में बांट रहे हैं और ये कोई कम बात नहीं है कि दरअसल आप सबसे पहले ये जानने की कोशिश कीजिए कि मनीष कश्यप का मामला अभी किस स्टेज में है। मनीष कश्यप का केस सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जब सुनवाई से इनकार कर दिया और तमिलनाडु हाई कोर्ट के पास जाने को कहा, इसके बाद खबरें आनी बंद हो गई और बताया गया कि दरअसल अब ग्यारह महीने तक मनीष कश्यप को कम से कम जेल में रहना ही पड़ेगा। लेकिन इधर कुछ सुखद खबर भी आई कि मनीष कश्यप को पुराने दो मामलों में बेल मिल गई और पुराने दो मामलों में जो बेल मिली, इसके बाद मनीष कश्यप के समर्थकों को और उनके परिवार वालों के सामने एक आशा की किरण जगी कि अब मनीष कश्यप के साथ अब अच्छा होने की शुरुआत हो चुकी है, उनका बुरा वक्त खत्म हो चला है और लगातार उनको दो केस में बेल मिल चुकी है और आशंका जताई जा रही कि आने वाले कुछ महीनों में उन्हें सभी मामलों में धीरे-धीरे बेल मिल जाएगी, क्योंकि वो सारा पुराना मामला है। मनीष कश्यप के ऊपर अगर सबसे बड़ी कोई समस्या है तो वो एनएसए है और एनएसए के बारे में बताया जा रहा कि BJP इसके लिए पूरा प्रयास कर रही है। हालांकि हमने आपको पिछली रिपोर्ट में भी बताया है कि वहाँ के राज्यपाल के बारे में बताया जा रहा कि राज्यपाल आने वाले कुछ महीनों में मनीष कश्यप पर से एनएसए हटा सकते हैं और अगर एनएसए अगर हट जाता है तो सोने पर सुहागा वाली बात होगी, क्योंकि मनीष कश्यप को जिन पुराने मामलों में बेल मिलने की शुरुआत हो चुकी है, वहीं अगर एनएसए अगर हट जाता है तो एनएसए हटने के एक से डेढ़ महीने के बाद मनीष कश्यप बाहर आ सकते हैं। और मनीष कश्यप के समर्थक जो चाहते हैं कि 2024 से पहले यानी कि लोकसभा चुनाव से पहले मनीष कश्यप बाहर आए, चुनाव लड़े, सांसद बने और लोकतंत्र के बड़े मंदिर में जाकर के जिस तरीके से वो माइक उठा करके सड़कों पर गरीबों मजदूरों की आवाज़ उठाते थे, उसी तरीके से लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर संसद में जाकर वो गरीबों और मजदूरों की आवाज़ उठाएं, उनकी आवाज़ को संसद में बुलंद करें। वहीं आपको बताते चले कि मनीष कश्यप के 24 जुलाई को Bihar आने की सूचना है, लेकिन स्पष्ट सूचना नहीं है। और स्पष्ट सूचना इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि पिछले तीन बार से बेतिया के मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी आदेश पर आदेश देते रहे हैं, लेकिन उनके आदेश की तमिलनाडु पुलिस अवमानना करता रहा है। हालांकि तमिलनाडु पुलिस के दो कांस्टेबल पिछली सुनवाई में बेतिया कोर्ट में पेश हुए थे और उन्होंने बताया था कि दरअसल Bihar सरकार ने सुरक्षा व्यवस्था नहीं की, एस्कॉर्ट की व्यवस्था नहीं की और सुरक्षा कारणों से मनीष कश्यप को Bihar नहीं लाया गया। और उन्होंने कोर्ट को भरोसा दिलाया था कि अगली सुनवाई में मनीष कश्यप को Bihar लाया जाएगा, लेकिन अभी भी इस पर संशय बरकरार है। और संशय इसीलिए बरकरार है क्योंकि अभी तक इस मामले में तमिलनाडु पुलिस की तरफ से कोई भी आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है कि मनीष कश्यप को Bihar लाया जाएगा या नहीं लाया जाएगा। सबकी निगाहें तमिलनाडु पुलिस पर टिकी हुई है और सब लोग चाहते हैं कि मनीष कश्यप Bihar आए। पिछले साढ़े तीन महीनों से मनीष कश्यप के समर्थकों ने उनका चेहरा तक नहीं देखा है और मनीष कश्यप को देखना चाहते हैं।
वहीं तमिलनाडु पुलिस का और Bihar पुलिस का कहना है कि मनीष कश्यप के लाखों समर्थक जो हैं वो मनीष कश्यप अगर Bihar आते हैं तो उनको देखने के लिए उमड़ सकते हैं, उनको मिलने के लिए उमड़ सकते हैं और जोश जुनून में कुछ भी हो सकता है। और यही सब कारण बताया जा रहा कि सुरक्षा कारण है जिसके कारण मनीष कश्यप को Bihar नहीं लाया गया। वहीं मनीष कश्यप के कुछ समर्थकों का तो यहाँ तक कहना है कि अगर मनीष कश्यप एक बार Bihar अगर आ जाते हैं तो फिर मनीष कश्यप को तमिलनाडु ले जाने नहीं दिया जाएगा। मनीष कश्यप के समर्थक सड़कों पर अड़ जाएंगे और वो नारा लगाएंगे कि मनीष कश्यप को Bihar में ही रखा जाए। सरकार से मांग कर रहे हैं कि मनीष कश्यप को अगर जेल में ही रखना है तो Bihar के जेल में रखा जाए ताकि मनीष कश्यप के समर्थक उनसे आसानी से जाकर के मिल सके। वहीं आपको बताते चले कि मनीष कश्यप के समर्थक चाहते हैं कि मनीष कश्यप को Bihar लाया जाए और Bihar के ही जेल में रखा जाए, क्योंकि तमिलनाडु में मनीष कश्यप के साथ काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। भाषा की सबसे बड़ी दिक्कत भाषा की है कि जैसे कि वो किसी से बातचीत भी नहीं कर सकते हैं, अपना दुख दर्द भी किसी से नहीं बता सकते हैं और उनकी ज़िंदगी अभी नर्क से भी बदतर गुजर रही है। वहीं ये भी खबर आई थी कि उन्हें एक ऐसे वार्ड में रख दिया गया है जहां पर ज़्यादातर अपराधी लोग के तत्व उस वार्ड में हैं और उन्होंने वार्ड को बदलने के लिए तमिलनाडु के कोर्ट में एक याचिका भी दायर की थी, जिस याचिका को खारिज कर दिया गया था। वहीं आपको एक नई जानकारी देते चले कि मनीष कश्यप के भाई ने ही बताया था कि लगातार जो तमिलनाडु पुलिस कोर्ट की अवमानना कर रही है और कोर्ट के आदेश के बावजूद मनीष कश्यप को Bihar नहीं लाया जा रहा है। इसके लिए मनीष कश्यप के भाई करण कश्यप ने हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की थी, पिटीशन दायर की थी कि अब हाई कोर्ट को इस मामले में संज्ञान लेना चाहिए और तमिलनाडु पुलिस को दिशा निर्देश जारी करना चाहिए। हालांकि इस मामले में भी अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आया है। वहीं आपको जानकारी देते चले कि nagesh samrat, nagesh samrat समेत अभी देश भर में तमाम लोग, कोई मनीष कश्यप के लिए बोलबम जा रहा है तो कोई बनारस जा रहा है, तो कोई महादेव से प्रार्थना कर रहा है, तो कोई कुछ कर रहा है। मनीष कश्यप के समर्थक अपने मतलब अपना जो लोगों का दमखम होता है, लोग जो कर सकता है वो पूरा प्रयास कर रहे हैं। लेकिन अभी ऐसा कहा जा रहा है कि मनीष कश्यप का अभी समय खराब चल रहा है, समय से बड़ा बलवान कोई नहीं होता और मनीष कश्यप का अभी समय खराब है, लेकिन आने वाले समय में मनीष कश्यप का भी समय बदलेगा और एक बार फिर से मनीष कश्यप बाहर आएंगे और मनीष कश्यप को उनके समर्थक चुनाव में जिता करके, लोकसभा का चुनाव जिता करके संसद भेजेंगे। इस पर आपकी क्या राय है? क्या आपको लगता है कि इस 24 जुलाई को भी मनीष कश्यप को तमिलनाडु पुलिस Bihar ला सकती है या फिर पिछली बार की तरह बहाना बनाएगी? आपको जो भी इस मुद्दे पर लगता है कृपया अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जय Bihar.